रविवार को खेले गए पहले वनडे मुकाबले में भारतीय टीम ने कमाल, धमाल और बेमिसाल प्रदर्शन करते हुए मेजबान दक्षिण अफ्रीका को आठ विकेट से शिकस्त दी। जोहान्सबर्ग में खेले गए इस मुकाबले को भारतीय गेंदबाजी यूनिट ने बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए एक तरफा बना दिया था, जिसके चलते भारतीय टीम ने इस मैच को एक तरफा अंदाज में ही दो सौ गेंद रहते जीत भी लिया। कल हुए इस मैच में भारतीय टीम के तेज गेंदबाज Arshdeep Singh ने अपने दस ओवर के स्पेल में महज सैंतीस रन खर्च करते हुए पांच बल्लेबाजों को पवेलियन का रास्ता दिखाया। फिर मैच के बाद Arshdeep Singh ने बताया कि वो के एल राहुल के प्लान की वजह से पंजा खोल पाया। जी हां, Arshdeep Singh के इस फाइव विकेट हॉल के पीछे के एल राहुल का मास्टरमाइंड था। मैच के बाद पोस्ट मैच प्रेजेंटेशन में इस बात से पर्दाफाश करते हुए Arshdeep Singh ने कहा, मुझे यहां के उछाल के बारे में जानकारी नहीं थी। जब मैं अपनी पारी के दो तीन ओवर फेंक चुका था तब जाकर मुझे इसकी जानकारी मिली। इस बीच थकान की वजह से मेरी सांसें फूलने लगी थी, लेकिन महत्वपूर्ण मुकाबलों में व्यक्तिगत तौर पर टीम के लिए ऐसे प्रदर्शन करना हमेशा ही बेहद खास होता है। टीम में अपनी भूमिका का मैं लुत्फ उठा रहा हूं। मैं राहुल भाई को धन्यवाद देना चाहता हूं। उन्होंने मुझसे कहा कि मुझे मैदान में मजबूती के साथ वापसी करनी चाहिए और पांच विकेट चटकाने का लक्ष्य रखना चाहिए। तो देखा आपने किस तरह कप्तान के एल राहुल ने अपने गेंदबाज पर भरोसा जताया और उसका मनोबल बढ़ाया, और फिर जो हुआ वो प्योर मैजिक ही था। वहीं अब अगर मैच की बात करी जाए तो इस मैच में दक्षिण अफ्रीका की टीम ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला लिया था, जिसके बाद साउथ अफ्रीका की टीम शुरू में ही लड़खड़ा गई और महज तीन रनों पर उसके दो बल्लेबाज पवेलियन लौट गए। विकेट गिरने का सिलसिला एक बार जो शुरू हुआ तो वो थमा ही नहीं और सत्ताईस दशमलव तीन ओवर में एक सौ सोलह रन बनाकर पूरी साउथ अफ्रीका की टीम पवेलियन लौट गई। जबकि इस छोटे से लक्ष्य का पीछा करते हुए भारत की ओर से डेब्यू करने वाले साई सुदर्शन और middle order batsman Shreyas Iyer ने शानदार अर्धशतक जड़ते हुए महज सोलह दशमलव चार ओवर में दो विकेट खोकर ये मैच भारतीय टीम के कदमों में लाकर रख दिया। वैसे कल की परफॉर्मेंस देखकर क्या आपको लगता है कि भारतीय टीम जिस लेफ्ट आर्म पेसर की तलाश में है काफी समय से, वो Arshdeep Singh ही हैं? आप अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। फिलहाल हमारी इस रिपोर्ट में अभी के लिए बस इतना ही। cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए देखते रहें Cricinformer.
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।